JKSSB का। आज की इस वीडियो में प्रीवियस ईयर पेपर डिस्कस करूंगा। ये पेपर 2017 में आया था। Forest guard, wild life, social forestry worker की बात करेंगे। इसका जो पेपर जो आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ, पेपर आपको सॉल्व करवाने जा रहा हूँ। स्पेशली फिजिक्स के सेक्शन से स्टार्ट करूंगा। पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पर। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ पे जाकर टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। सिर्फ फिजिक्स के ही ट्वेंटी क्वेश्चन पेपर में आए हुए थे, तो ट्वेंटी क्वेश्चंस आज के इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। जो न्यूमेरिकल है वो भी करवाऊंगा, बाकी क्वेश्चन भी करवाऊंगा। इसी तरीके से केमिस्ट्री, बायो, बाकी सेक्शन भी कवर करवाना आपको स्टार्ट कर दूंगा। और वीडियो के एंड में आपको मैं साइंस का सिलेबस भी शो कर दूंगा कि साइंस का सिलेबस किस तरह से था, सो that आपको समझ आ सके केमिस्ट्री और बायो में आप अगर आप तैयारी करना चाहते हो किस तरह से तैयारी वगैरह कर सकते हो। और जो Forester के एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए भी वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में चल रहा है, यहाँ पर कहा जा रहा है which of the following is a secondary fuel. इनमें से सेकेंडरी फ्यूल कौन सा आपको वो बताना है। Coal, crude oil, natural gas या फिर गैसोलीन। देखो दो तरह के फ्यूल होते हैं, एक होता है प्राइमरी फ्यूल, एक होता है सेकेंडरी फ्यूल। ठीक है, प्राइमरी फ्यूल कौन सा होता है? प्राइमरी फ्यूल को हम नेचुरली फ्यूल भी कह सकते हैं, जो नेचुरल वे में आपको मिल जाते हैं, जैसे कोयला हो गया, नेचुरल गैस हो गया, नेचुरली आपको मिल जाते हैं प्राइमरी फ्यूल। सेकेंडरी फ्यूल जो है वो नेचुरली मिलते हैं, आप आर्टिफिशियली बनाते हो, और मैक्सिमम केसेस में प्राइमरी को ही यूज़ करके आप सेकेंडरी फ्यूल बनाते हो ना। जैसे क्रूड ऑयल है वो भी प्राइमरी की कैटेगरी में आ जाएगा। फिर गैसोलीन वगैरह, पेट्रोल वगैरह की बात करें, डीजल वगैरह, ये सब कुछ आप डिस्टिलेशन का प्रोसेस फॉलो करते हो गैसोलीन में, फिर वहीं से बन जाता है ना। तो गैसोलीन हो गया, बाकी सारे जो आप बनाते हो फ्यूल वगैरह इस तरह से इनको यूज़ करके वो सेकेंडरी आ जाएंगे। तो क्रूड ऑयल, नेचुरल गैस, कोयला सभी कैसे हैं? प्राइमरी है। गैसोलीन कैसा है? सेकेंडरी है। आपको वही बताना था, option number D correct answer हो जाएगा। आगे चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की बात करेंगे, आपके सामने स्क्रीन में चल रहा है, यहाँ पे कहा गया है two resistors of 12 ohm and 12 ohm are connected in parallel. दो रेजिस्टर है 12 ओम 12 ओम के, ये पैरेलल में कनेक्ट करे गए हैं। तो बताना कि कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा। देखो एक होता है रेजिस्टेंस सीरीज में निकालना, एक होता है रेजिस्टेंस पैरेलल में निकालना ना। सीरीज में जब ऐसे एक रेजिस्टर ये है, एक ये है, एंड टू एंड कनेक्शन हम बोलते हैं, सीरीज में कनेक्शन है। पैरेलल में जैसे एक हमारे पास रेजिस्टर ये है, इस तरह से बना दिया ना, दूसरा रेजिस्टर मान लो इस तरह से बनाया हुआ है, तो ये पैरेलल में आ गए। जब आपको सीरीज में कॉम्बिनेशन निकालना, आप सिंपली क्या करते हो, जितने भी रजिस्टर दिए हुए हैं उन सभी को ऐड करते हो। यहाँ पे दो ही दिए, दोनों को ऐड कर देंगे, तीनों तो तीनों को ऐड कर लेते हैं। तो अगर यहाँ पे पैरेलल की जगह सीरीज बोला होता हम बोलते हैं बारह प्लस बारह चौबीस ओम का आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होता। बट पैरेलल बोलो, पैरेलल में कैसे निकालते हैं, वन अपॉन पैरेलल, अगर आपको इफेक्टिव रेजिस्टेंस निकालना है तो one upon R one plus one upon R two, और भी होते तो one upon R three, one upon R four, इस तरह से लेके चलते हैं। अब इस केस में क्या आ जाएगा, वन अपॉन आर पी किसके बराबर हो जाएगा, one upon twelve plus one upon twelve, है ना, one plus R one plus one upon R two, ये कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। तो इसको कितना आ जाएगा, चौबीस ऊपर आ जाएगा, नीचे वन फोर्टी फोर आ जाएगा। इसको सॉल्व करना स्टार्ट करो, six four twenty four, six two twelve, six four twenty four, तो फोर यानी कि वन बाई सिक्स आ रहा है आपके पास। वन बाई आर पी कितना आ रहा है, वन बाई सिक्स आ रहा है, इसका मतलब आर पी कितना आ रहा है, सिक्स आ रहा है, सिक्स ओम। वो आपको ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है। यहाँ पर कहा हुआ है the near point of hypometric eye is one metre. Hypometropia का केस है, नियर पॉइंट कितना है, एक मीटर का। तो बताओ पावर ऑफ लेंस कितनी चाहिए होगी अगर आपको इस डिफेक्ट को ठीक करना है। तो चश्मे का नंबर क्या आपसे वो पूछा गया, पावर आपसे पूछी गई है। तो यहाँ पर देखिए एक होता है मायोपिया, मायोपिया के केस में क्या होता है, मायोपिया के केस में क्या होता है, आपको पास तो ठीक दिखता है लेकिन दूर का सही नहीं दिखता। और हाइपरमेट्रोपिया के केस में आपको दूर का सही दिखता है लेकिन पास का नहीं दिखता, है ना, ये हाइपरमेट्रोपिया का केस हो गया। तो ऐसे अगर नॉर्मल हम बोलेंगे तो नॉर्मल नियर साइट कितना होता है, पच्चीस सेंटीमीटर हम मान के चलते हैं, है ना, नॉर्मल जो आई हो गया उसका। लेकिन हाइपरमेट्रोपिया के केस पास का सही नहीं दिखता, यहाँ पर नियर कितना डिस्टेंस बोलो, एक मीटर, यानी कि सौ सेंटीमीटर की बात करी जा रही है। अब आपको पावर निकालनी, पावर का फॉर्मूला क्या होता है, पावर होता है वन अपॉन एफ, है ना, फोकल लेंथ का अपोजिट हो जाता है। तो अगर आपको पावर निकालनी तो फोकल लेंथ का पता होना चाहिए, बट यहाँ पे फोकल लेंथ तो दी नहीं हुई है। तो पहले फोकल लेंथ कैलकुलेट कर लेंगे। वो कैसे कैलकुलेट करते हैं, one by F equals to one by V minus one by U, है ना। वी हो जाएगा हमारे पास एक ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, एक होता है इमेज डिस्टेंस वगैरह। तो यहाँ पर उसने वन मीटर हमको दिया हुआ है, तो इसको हम सेंटीमीटर में करेंगे तो वन बाई हंड्रेड आ जाएगा, है ना। मतलब वी के जगह मैं हंड्रेड सेंटीमीटर लेके चलूँगा, मीटर तो लूँगा नहीं फिलहाल यहाँ पे, क्योंकि दूसरा हमने सेंटीमीटर भी लेना है, और साइन कन्वेंशन के हिसाब से ये माइनस में हो जाएगा। फिर फॉर्मूले का minus upon one upon U जो हमने खुद ही लिया पच्चीस सेंटीमीटर नियर साइड का, तो अपॉन वन माइनस ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करना स्टार्ट करोगे तो one upon minus hundred minus one upon twenty five, है ना, आपने ये सॉल्व करना है। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास, ये सेवेंटी फाइव अपॉन पच्चीस सौ के आसपास आ जाएगा। जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो तीन ट्वेंटी फाइव को थ्री से करेंगे, ट्वेंटी तीन अपॉन हंड्रेड के आसपास आ जाएगा। मतलब हमारे पास वन अपॉन एफ किसके बराबर आ जाएगा, थ्री अपॉन हंड्रेड आ जाएगा। एफ हमारे पास क्या आ जाएगा, हंड्रेड अपॉन थ्री आ जाएगा। तो अप्रोक्सीमेट अगर मैं लेके चलूँ three three nine, three thirty three के आसपास हमारे पास फोकल लेंथ आ जाएगी, थर्टी थ्री सेंटीमीटर के आसपास अप्रोक्सीमेट आ रही है। तो उसको अगर मैं मीटर में चेंज करना चाहूँगा तो वो ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री मीटर हो जाएगी। क्यों? क्योंकि मैं ऐसा यूनिट में लेके चलना है, यहाँ पे पावर डायोप्टर में होती है ना, इसीलिए। अब आपको होता है P equals to one by F, तो one upon zero point three three करोगे सॉल्व इसको, तो आपके पास कितना आ जाएगा, लगभग तीन डायोप्टर के आसपास आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे आपको कहा जा रहा है लाइट ऑफ फ्रीक्वेंसी 5.8 इन टेन की power 14 hertz is travelling at a speed of 2.4 in ten की पावर 8 metre per second in a material. The frequency of the light in air, एक लाइट है जिसकी फ्रीक्वेंसी इतनी दी हुई है, उसकी स्पीड इतनी है किसी पर्टिकुलर मटेरियल में, बट यही लाइट जब एयर में ट्रैवल करेगी तब उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी। ये क्वेश्चन बेसिक सा है, घुमा के पूछा गया। देखो अगर मीडियम वगैरह चेंज हो रहा है तो वेवलेंथ चेंज हो सकती है, स्पीड चेंज हो जाएगी, लेकिन फ्रीक्वेंसी में चेंज नहीं होने वाला। जो फ्रीक्वेंसी पहले थी वही बाद में भी रहने वाली है। तो सेम फ्रीक्वेंसी आपको ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रही है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो को सही लग रही होगी, वीडियो को शेयर भी करोगे। और जो भी Wildlife Guard या स्टॉक असिस्टेंट वेटरनरी फार्मेसी की तैयारी करना चाहता है, फुल कोर्स का लिंक और इसकी सिर्फ टेस्ट सीरीज का लिंक, दोनों का लिंक आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर जाके आप इस टेस्ट सीरीज फिर फुल कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हो और Forester के कोर्स का भी लिंक मिल जाएगा, वो भी ज्वाइन करना चाहते हो वो भी ज्वाइन कर सकते हो। जो यूट्यूब से तैयारी करना चाहते हैं यूट्यूब पर भी वीडियोज़ अवेलेबल है, वहाँ पर जाके भी तैयारी कर सकते हो। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। यहाँ पर कहा जा रहा है फॉर नियर बाय ऑब्जेक्ट्स, अगर पास के ऑब्जेक्ट्स की बात करेंगे तो आई लेंस कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है और एक कन्वेक्स तरह की शेप बना लेती है। ये सब कुछ करता कौन है? स्केलरा, फोविया, सिलरी मसल से फिर प्यूपिल। तो सिलरी मसल से लेंस को कंट्रोल करते हैं ना, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। कहा जा रहा है if the radius of curvature of a spherical mirror is 10 centimetre then its focal length will be. देखो अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर 10 सेंटीमीटर है तो फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी? आपको अगर पता होगा रेडियस ऑफ कर्वेचर किसके बराबर होता है, डबल होता है फोकल लेंथ का। तो इस क्वेश्चन में आपको दिया क्या हुआ है, आपको बोला है कि रेडियस ऑफ कर्वेचर 10 सेंटीमीटर है, तो बताइए फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी? तो 10 अपॉन टू ही तो करना पड़ेगा, 5 सेंटीमीटर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, वो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते कहा जा रहा है a light will retrace its path after reflection for a spherical mirror. एक स्फेरिकल मिरर है, वहां से लाइट अपने पाथ पे दोबारा, जिस पाथ से जा रही है उसी पाथ पे दोबारा से आ जाएगी। ऐसा केस कब होगा? जब वो लाइट फोकस से पास करेगी, फोकस से पास करेगी या वर्टेक्स से पास करेगी या सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करेगी, पोल से पास करेगी ना। सेंटर ऑफ कर्वेचर में जब इसका सेंटर अज्यूम करके चलते, जब सेंटर ऑफ कर्वेचर से लाइट पास करती तो उसी रास्ते से वापस रिफ्लेक्ट होकर आती है, यानी कि centre of curvature option number C correct answer हो जाएगा। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 58 आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है, यानी कि आज का आठवां क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में आ रहा है। यहाँ पे कहा जा रहा है a combination of resistors has 3 resistor in series. एक कॉम्बिनेशन है रेजिस्टर का जिसमें 3 रेजिस्टर सीरीज में है, 4 such set are connected in parallel, ऐसे 4 सेट बने हुए हैं। अगर हर एक रेजिस्टर 4 ओम का है तो बताओ टोटल रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा कॉम्बिनेशन का। देखो कुछ डायग्राम इस तरह से बनेगा यहाँ पर।
पहले कहा जाए कि तीन तीन रजिस्टर का सेट है, जैसे एक रजिस्टर, दो रजिस्टर, तीन रजिस्टर, है ना, इस तरह से सेट बन रहा है। और कहा रहा है कि इस तरह से कितने सेट बने हुए हैं, ऐसे चार सेट बने हुए पैरेलल, मतलब एक सेट ये और बन जाएगा, ये दो सेट बन गए, फिर ये तीन सेट बन गए, फिर ये चार सेट बन गए ना, चार सेट पैरेलल में, और हर एक सेट में तीन तीन रजिस्टर कर कनेक्टेड है, इस तरह से मान के चल सकते हो। और एक हर रजिस्टर कितने का है, चार ओम का है हर एक रजिस्टर। इसका मतलब अगर मैं इस पहले का इफेक्टिव रेजिस्टेंस निकालूं, सीरीज में कैसे निकालते, सभी को ऐड कर देते हैं, यानी कि जो पहले केस में आएगा वो कितना आ जाएगा मेरे पास, यहाँ पे बारह, यहाँ भी बारह, यहाँ पे बारह, यहाँ पे भी बारह आ जाएगा, है ना, क्योंकि सिंपली ऐड ही करना है। अगर मैं इस तरह से बनाऊँ, यहाँ पे टोटल बारह ओम आ रहा है, यहाँ पे भी बारह ओम, हर जगह चारों जगह बारह ओम आपको देखने को मिलेगा। अब मेरे पास सारे कनेक्शन कैसे हैं, पैरेलल में, तो कैसे निकालूंगा वन अपॉन आर पी, पहले one upon twelve plus one upon twelve plus one upon twelve plus one upon twelve, ये कितना बन जाएगा फोर अपॉन ट्वेल्व, यानी कि वन अपॉन थ्री। तो वन बाय आर पी कितना आ रहा है, वन अपॉन थ्री, तो आर पी कितना आ रहा है थ्री, तो थ्री ओम आपको ऑप्शन नंबर बी में एक देखने को मिल रहा है, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन की बात करेंगे, कहा जा रहा है the normal loss of near focusing ability that occurs with age is known as. Age के साथ जो विजन में प्रॉब्लम हुआ तो उसे क्या कहा जाता है, मायोपिया तो आपको पता है किसी भी एज में हो सकता है, हाइपरमेट्रोपिया भी हो सकता है, एस्टिग्मेटिज्म सिरदर्द वाला हो गया, तो प्रेसबायोपिया है एज के साथ वाला, option number B correct answer हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, which radiation of sunlight is used in heating of solar cooker. Solar cooker को हीट करने के लिए कौन सी रेडिएशन काम आती है? ऐसे तो पहले सन की यूवी रेज आती हैं, फिर वो इंफ्रारेड में कन्वर्ट होते हैं, लेकिन बेसिकली आ रही यूवी रेज ही है ना, वही कन्वर्ट हो रही है, तो ऑप्शन नंबर ए हम बोल के चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन की बात करेंगे, कहा जा रहा है the power of lens is two point five dioptre, power दी हुई है और फोकल लेंथ बताना है और कैसा नेचर होगा। आपको भी बताया P equals to one by F, और पावर आपको दी कितनी टू पॉइंट फाइव डायोप्टर, तो एफ भी तो हो जाएगा वन अपॉन पी, यानी कि one upon two point five अगर आप सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा आपके पास, है ना। यानी कि अगर मीटर में तो सेंटीमीटर में करोगे तो फोर्टी सेंटीमीटर आ जाएगा, और प्लस साइन कन्वेक्स में होता है इसलिए forty centimetre convex, negative sign होता है कनकेव में, अगर नेगेटिव लिखा होता तो मैं कनकेव मान के चल लेता, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which of the following is incorrect, अगर हम प्लेन मिरर की बात करेंगे, प्लेन मिरर से जो इमेजेस बनती हैं उस केस की बात करें, कौन सी स्टेटमेंट गलत आपको वो बताना है। पहली स्टेटमेंट में कहा गया जो इमेज प्रोड्यूस होगी वो अपराइट सीधी इमेज बनेगी, ऐसा तो होता ही है। इमेज जो है सेम डिस्टेंस पे होगी, ये भी होता ही है। इमेज वर्चुअल है, ये भी सही है। इमेज का साइज डबल हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, सेम साइज रहता है, ऐसा बिल्कुल नहीं कि साइज डबल हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी वाली स्टेटमेंट गलत है, हमें वही तो बताना था।
आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर 63 की बात करें, कहा जा रहा है नेगेटिव अगर मैग्नीट्यूड आएगा, मैग्नीफिकेशन की बात करें उसके फिर अगर नेगेटिव नंबर हमारे पास आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि इमेज कैसी होगी, इसका मतलब है जो हमारे पास इमेज है वो रियल और इन्वर्टेड हो गई, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर 64 की बात करें, कहा जा रहा है the phenomena of splitting of white light in different colours, अगर वाइट लाइट अलग अलग कलर में स्प्रेड स्प्लिट हो रही है इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, डिस्पर्जन ऑफ लाइट, तो option number B correct answer हो जाएगा। 65 की बात करें, कहा जा रहा है the power delivered by a battery of EMF, एक बैटरी है जिसकी जो पावर है वो 10 वोल्ट दी जा रही है, जो पावर है वो 10 वोल्ट दी जा रही है, ईएमएफ उसको 10 वोल्ट दिया गया है, तो बताओ करंट कितनी आ रही है उस बैटरी हिसाब से वो पूछा जा रहा है। तो पावर का फॉर्मूला क्या था, P equals to I into V, है ना। यहाँ पर आपको पावर भी दिया और वोल्टेज भी दिया हुआ, आपको आई तो निकालना, आई किसके बराबर हो जाएगा P upon V, तो 10 अपॉन 10 को तो 1 ही तो आएगा, 1 एम्पेयर आपको ऑप्शन नंबर ए में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे कहा जा रहा है गीजर है उसकी रेटिंग, रेटिंग करी हुई है 1000 वाट पावर दी हुई है, वोल्टेज दी 200 वाट, जब इसको 200 वाट मेन से कनेक्ट करेंगे तो करंट कितने निकल जाएगी, वही सेम फॉर्मूला हमने यूज़ करना है। आपको बोला कि P equals to I into V होता है, है ना, इस तरह से यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको निकालना है करंट, है ना, करंट आपको निकालनी है। तो अगर मैं दूसरे फॉर्म में यूज़ करूँ V equals to I R वाला, तो वहाँ पर मुझे करंट के लिए रेजिस्टेंस भी चाहिए होगा, तो मतलब थोड़ी थोड़ी कमी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इसको मैं कैसे निकाल सकता हूँ ये देखना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पर हाँ, यहाँ पे सिंपल ये भी तो यूज़ कर सकता हूँ मैं, ये, अ, 1000 दिया हुआ है, 1000 डिवाइड बाई 200 करूँगा, है ना, 1000 डिवाइड बाई 200 अगर मैं करूँगा, अ, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 5 मेरे पास आ जाएगा। 5 आपको ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, which of the following is an advantage of wind energy. Wind energy का एडवांटेज कौन सा इनमें से आपको वो बताना है। ऑप्शन नंबर ए में no recurring expenses for the production of electricity, maintenance के लिए बाद में खर्चा वगैरह नहीं आएगा। It can not be harnessed at places, जहाँ पे हवा रेगुलर बेसिस पे ब्लो नहीं करती वहाँ पे इसको यूज़ नहीं कर सकते, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर सी में it is not dependable source of energy, ये डिपेंडेबल सोर्स एनर्जी का नहीं है क्योंकि कई बार एयर जो स्टिल होती है, कई बार स्टॉर्म तूफान वगैरह भी आते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। डी में कहा गया wind turbines are exposed, wind turbines में बारिश वगैरह होती है, सन स्टॉर्म साइक्लोन वगैरह आते हैं, इसलिए हाई लेवल ऑफ मेंटेनेंस, ये भी बिल्कुल सही है। अगर हाई लेवल ऑफ मेंटेनेंस है तो फिर ऑप्शन नंबर ए कैसे सही हो सकता है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा, खर्चा वगैरह आता ही है ना, बाद में ज़्यादा खर्चा आ जाता है, तो option number A correct answer हो जाएगा। आगे चलते हैं 68 की बात करेंगे, कहा जा रहा है what resistance must be connected to a 20 ohm resistor to get an effective resistance of 4 ohm। आपको अगर 4 ओम का इफेक्टिव रेजिस्टेंस चाहिए तो कौन सा रेजिस्टेंस आपको कनेक्ट करना पड़ेगा 20 ओम के साथ, आपको वो बोला जा रहा है, ऐसा वो कहा जा रहा है ना।
तो अगर हम वही फॉर्मूला लेके चलें वन अपॉन आर पी वाला, one upon R one plus one upon R two, ये फॉर्मूला लेके चलें तो हमें इफेक्टिव रेजिस्टेंस तो हमें पता है, तो वन बाई आर वन की जगह पहला तो हमें बीस ओम दिया हुआ है तो वन बाई ट्वेंटी कर लेता हूँ, दूसरा मुझे पता नहीं, दूसरे को मैं एक्स एज्यूम कर लेता हूँ, तो इसको सॉल्व करूँगा twenty plus x upon twenty x, यही मेरे पास हो जाएगा ना। इसको मैं यहाँ पे लिख दूँ, क्या था मेरे पास twenty plus x upon twenty x, ये मेरे पास है, लेकिन ये वन अपॉन आर पी की वैल्यू है, तो आर पी का इसका उल्टा करना पड़ेगा क्योंकि ये वन अपॉन आर पी है, सिर्फ आर पी के इसको उल्टा करना पड़ेगा, वो हो जाएगा twenty x upon twenty plus x, ऐसे ही हो जाएगा। और ये इफेक्टिव रेजिस्टेंस है किसके बराबर है, चार के बराबर है। अब इसको सॉल्व तो करना है, तो ये ट्वेंटी एक्स इसको इधर ही रख दो, ये बन जाएगा एट्टी प्लस फोर एक्स, तो बीस एक्स में से अगर मैं चार एक्स माइनस करूँ तो सोलह एक्स आ जाएगा, sixteen x equals to eighty मेरे को देखने को मिलेगा। तो जैसे एक्स की वैल्यू निकालूंगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, एट और सिक्सटीन, एट एंड आठ के करीब मेरे पास आ रहा है, बट वैसे तो किसी भी ऑप्शन में है नहीं, इसका मतलब मैं यहाँ पर कोई मिस्टेक वगैरह कर रहा हूँ। यहाँ पे क्या था sixteen x equals to eighty, ऐसे ही था, eight two sixteen, eight ten eighty, तो फाइव हमारे पास आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी देखने को मिल रहा है, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन की बात करें, कहा जा रहा है an enclosure that sits atop the wind turbine and contains the gear box. ठीक है, कहा जा रहा है कि देखो विंड टर्बाइन की बात करेंगे ना, यहाँ पे जैसे ब्लेड लगे होते हैं इस तरह से करके, तो यहाँ पे पीछे की तरफ आपने ये वाला पोर्शन देखा होगा, इस पोर्शन में गियर बॉक्स भी होता है, low speed shaft, high speed shaft, generator वगैरह सब कुछ, कंट्रोल ब्रेक वगैरह सब कुछ इसी में होता है ना। <coughs> फिर नीचे यहाँ पे इस तरह से स्टैंडिंग वगैरह होती है इस तरह से करके। तो, तो ये वाला ऊपर वाला पोर्शन आप देखते हो, इसे क्या कहा जाता है, इसे नसल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए सेवेंटी क्वेश्चन की बात करेंगे, आज के बीसवें क्वेश्चन की बात करेंगे, कहा जा रहा है बायोगैस एक बायोफ्यूल की टाइप है जो कि नेचुरली आपको मिल जाती है ऑर्गेनिक वेस्ट, वेस्ट के डिकम्पोज होने से। ये मेनली किसकी बनी होती है, ये मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड की बनी होती है mainly. Option number B correct answer हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि साइंस का सिलेबस क्या था उस टाइम के हिसाब से। ये सिलेबस था पूरे साइंस का, जिसमें सोर्सेज ऑफ एनर्जी था, conventional sources of energy, non conventional, nuclear energy, फिर ये एनर्जी सोर्सेज के ऊपर ये physical properties of metal non metal, chemical properties of metal, life processes, respiration, transportation, excretion, ecosystem, कुछ इस तरह का सिलेबस उस टाइम में जनरल साइंस का हुआ करता था, जिसमें से फिजिक्स के जो क्वेश्चन आए थे वो मैंने आपसे डिस्कस करे। अब आप क्या चाहते हो कि नेक्स्ट जो पेपर सॉल्व करवाऊंगा इसी में, वो केमिस्ट्री बायो का सॉल्व करवाऊँ या इंग्लिश का या जम्मू कश्मीर का जो क्वेश्चन है, तो क्या आप पोर्शन चाहते हो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। फिलहाल थैंक यू, जय हिंद, वीडियो को शेयर करना।